तेईस दिन चौबीस रातें, चार कंट्री, पचास हजार के अंदर By Road ये मैंने कैसे टूर किया उसी पर ये वीडियो है आज। पूरी डिटेल में हर बिल का अटैचमेंट कॉपी है, साथ में पूरा बिल आप चेक कर सकते हैं। और पचास हजार के अंदर ये पूरा टूर मैंने कंप्लीट किया है। वीडियो को एंड तक देखिए, स्किप मत कीजिए। बहुत ही अच्छी वीडियो है आपके लिए अगर आप घूमना चाहते हैं। तो लुधियाना से गुवाहाटी मैंने ट्रेन ली थी। गुवाहाटी अठतीस घंटे का सफर, साढ़े सात सौ रुपए की टिकट थी मेरी। गुवाहाटी से फिर दीमापुर छह घंटे का सफर, एक सौ अस्सी रुपए की टिकट थी मेरी। और दीमापुर से इम्फाल पांच सौ रुपए का टिकट था। और इम्फाल में Hotel जो मैंने रात को लिया चार सौ रुपए में, बहुत अच्छा Hotel मिल गया था दोस्तों। इम्फाल से मोरे जो वैन लेके जाती है वो तीन सौ रुपया लेती है। तो मोरे में ये देखिए ऊपर Hotel है, पांच सौ रुपये में मिल गया था मुझे। तो अभी हम जाएंगे तामू। मोरे से तामू जाने के लिए ये ऑटो पचास रुपए लेता है, आपको बॉर्डर तक छोड़ देगा। इंडियन जहां इमिग्रेशन है वहां तक ऑटो आपको पचास रुपए में ले जाएगा दोस्तों। तो ये मैंने Myanmar का वीजा पहले से ही पचास डॉलर छत्तीस सौ लगभग का पहले ले रखा था मैंने। तो ये बॉर्डर क्रॉस करने तक अभी जो लुधियाना से तामू बॉर्डर तक टोटल खर्चा आठ हजार दो सौ अस्सी रुपए है। ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं एक एक डिटेल दोस्तों। तो ये इमिग्रेशन ऑफिस है, यहाँ से अभी वीजा लेके हम जाएंगे। तो एक क्यात का उन्नीस रुपए इंडियन बनते हैं, बहुत डाउन करेंसी है इनकी। और यहाँ तामू के लिए आपको बाइक वाला कोई ना कोई लिफ्ट दे ही देता है। और तामू से मेंडले जाने के लिए पच्चीस हजार क्यात तेरह सौ सैंतीस रुपए की टिकट मुझे मिली थी दोस्तों। और मैंने Myanmar सिम कार्ड ढाई सौ रुपए का लिया था, इंडियन ढाई सौ रुपए का। तो अभी हम यहाँ जाएंगे मेंडले, तामू से मेंडले बाई बस। तो बाई बस मेंडले सिटी पहुंच गई है। ये नीड कैले मेरा Hotel है, बहुत अच्छा Hotel है, ग्यारह सौ चार रुपए में मुझे मिल गया था। ये देखिए बहुत अच्छा साफ सुथरा बेड और एसी रूम है। और यहाँ की जितनी डेस्टिनेशन है बिल्कुल पास पास में है। अभी मैं रॉयल पैलेस जा रहा हूँ। रॉयल पैलेस दस हजार के हाथ की टिकट है, पाँच सौ चौंतीस रुपए लगभग। और इसी टिकट पे आप चार डेस्टिनेशन और भी देख सकते हैं, चार और चीजें भी इसी कार्ड में इंक्लूड है दस हजार रुपए में, जैसे मेंडले हिल है और भी बहुत सारी। तो ये रॉयल पैलेस है, इन सबकी वीडियो मैंने अलग से बना रखी है। ये मेंडले हिल टुक टुक जाती है ऊपर लेके आने और लेके जाने का दो हजार के हाथ लेती है। और ये अभी बाइक मुझे लेके जा रही है बस स्टेशन, जहां से मैं यनगन के लिए बस लूंगा। ये साढ़े तीन हजार के हाथ लिए थे इसने, भाई ने मेरे से, बाइक वाले ने। तो ये मेंडले टू यनगन तेरह हजार के हाथ की टिकट है, छह सौ पचानवे रुपए। छह सौ पचानवे रुपए में ये टिकट मेरी यनगन के लिए बस की, वीआईपी बस की हो गई थी। तो अभी हम यनगन जा रहे हैं मेंडले से दोस्तों। ये देख सकते हैं आप स्क्रीन पे, ये यनगन पहुंच गया हूँ। ये लोकल कन्वेंस है, यनगन में बस सर्विस है, फ्री की तरह ही है, कोई कंडक्टर नहीं होता इसमें, मैं तो फ्री घूमता रहा हूँ। और ये टिकट है टेम्पल, श्वेगा टेम्पल के लिए दस हजार के हाथ की टिकट है।
यहाँ फॉरेनर के लिए टिकट थोड़ा महंगा है। तो बहुत अच्छा मंदिर है, ये टेम्पल है, बहुत शांति है यहाँ। अभी हम यनगन से जाएंगे म्यावादी। म्यावादी Thailand बॉर्डर का जो लास्ट सिटी है दोस्तों, यहीं से Thailand क्रॉस करेंगे। यनगन टू म्यावादी बस की टिकट थी तेरह सौ रुपया। तेरह सौ रुपया टिकट मैंने साथ में लगा रखी है, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। और ये आ गया हमारा लास्ट जो सिटी है बॉर्डर का। यहाँ पे आप अपनी करेंसी एक्सचेंज करवा सकते हैं जो आपके पास अभी बच चुके हैं। Myanmar की करेंसी जो बच गई है उसे आप चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद अभी यहाँ से हम Myanmar, ये इमिग्रेशन है, यहाँ से एग्जिट स्टैंप लेंगे। उसके बाद ये पुल है, ये पुल क्रॉस करके हम Thailand इमिग्रेशन में जाएंगे। Thailand इमिग्रेशन में ऑन अराइवल वीजा बिल्कुल फ्री है। तो ये लुधियाना से Thailand बॉर्डर तक टोटल खर्चा जो है सोलह हजार तीन सौ सत्ताईस रुपए का हुआ है दोस्तों। तो अभी मुझे यहाँ से मी सोट जाना है जो चार किलोमीटर दूर है बॉर्डर से। ये मेरी एंट्री स्टैंप लग गई है। तो मी सूट के लिए ये बाइक पे जाऊंगा अभी मैं। ये करेंसी है Thailand की, Thailand की करेंसी दो रुपये बत्तीस पैसे है। हमारी करेंसी थोड़ी डाउन है। Thailand सिम मैंने यहाँ से चार सौ पचास रुपए की ली थी और बॉर्डर से मी सूट साठ बाट मतलब एक सौ चालीस रुपए इस बाइक वाले को मैंने दिए थे। ये मी सूट बस स्टेशन तक आने के लिए चार किलोमीटर का दूरी है। मी सूट बस स्टेशन से मुझे सात सौ अठतीस रुपए की टिकट जो बैंकॉक के लिए मिली थी। रात को मेरी नौ बजे बस है। ये देखिए बैंकॉक जाने के लिए। ये सुबह अर्ली मॉर्निंग पाँच बजे मेरी बस बैंकॉक पहुंच गई। बारह अगस्त है आज, दसवां दिन है मेरा आज टूर का। तो यहाँ से मैंने लोकल बस ली है दस बाट की तेईस रुपए खानसा रोड के लिए। खानसा रोड पर मेरा Hotel है। ये सिटी सेंटर एरिया है। बैंकॉक Hotel मुझे नौ सौ पैंतालीस रुपए में मिला था। और ये खानसा रोड पूरी रात, ये देखिए सारी रात मस्ती चलती रहती। तेरह अगस्त को बैंकॉक से मैं पटाया गया था और पटाया में मुझे Hotel नौ सौ रुपये का मिला था। और अगले दिन पटाया से वापस मुझे बैंकॉक आना था। दो सौ अस्सी रुपये की बस की टिकट लगी थी क्योंकि बैंकॉक से ही मुझे कुआलालंपुर के लिए बस लेनी है। और ये बस मेरी अभी बैंकॉक वापस पटाया से पहुंचने वाली है। ये बैंकॉक का रेलवे स्टेशन है दोस्तों। यहाँ से मुझे अभी ट्रेन लेनी है कुआलालंपुर के लिए। तो ये देखिए ये टिकट खिड़की है, यहाँ से अभी कुआलालंपुर के लिए टिकट लूंगा। बॉर्डर के लिए पेतांग बेसर, पेतांग बेसर के लिए निकलूंगा। तो ये देखिए बैंकॉक हैतई सात सौ पचपन बाट सतारह सौ चौहत्तर रुपए की मुझे ट्रेन की टिकट मिली है, जो बहुत अच्छी ट्रेन है, सेकंड एसी की तरह है, बहुत कंफर्टेबल है। ये देखिए अंदर से दिखा रहा हूँ आपको ट्रेन, देखिए स्क्रीन पर। तो ये सत्रह अठारह घंटे का सफर है यहाँ, ये सत्रह अठारह घंटे का सफर है। यहाँ से अभी हतई जाना है, हतई से फिर पतांग बेसर। ये हतई जंक्शन आ गया है दोस्तों। सुबह के सात बजे हैं, सात बजे मेरी ट्रेन हतई जंक्शन पहुंच गई थी। अभी यहाँ से एक घंटे का और सफर है पेतांग बेसर का, जो लास्ट स्टेशन है बॉर्डर के पास, जहां से मुझे बॉर्डर क्रॉस करना है Malaysia के लिए। तो ये खिड़की से मैंने पचास बाट की टिकट ली है। तो यहाँ से एक घंटा और लगेगा हतई से पेतांग बेसर के लिए। एक सौ सत्रह रुपए की टिकट है। सोलह अगस्त है आज, सोलह तारीख को आज मैं यहाँ बॉर्डर क्रॉस करूंगा। ये लोकल ट्रेन है, मेट्रो ट्रेन है, यहाँ एक घंटे के सफर के लिए। चेयर कार भी है इसमें, स्लीपर भी है। ये ट्रेन एक घंटे का सफर है। तो ये पतांग बेसर का स्टेशन आ गया है। यहाँ जो सिक्योरिटी वाले सबको अलग कर लेते हैं।
सबको अलग कर लेते हैं क्योंकि यहीं से इमिग्रेशन है। देखिए Malaysia का मैंने जो वीज़ा है सोलह सौ पचास रुपए का ऑनलाइन पहले ही ले रखा था। तो यहाँ Thailand की एग्जिट और Malaysia की एंट्री स्लिप आपकी यहीं से लगेगी। तो यहाँ थोड़ी इंक्वायरी ज़्यादा करते हैं। इसकी वीडियो भी मैंने अलग से बना रखी है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ फिंगरप्रिंट देकर आप इमिग्रेशन, ये मुझे एंट्री स्टैंप मिल गई है Malaysia की। तो ये लुधियाना से Malaysia बॉर्डर तक का टोटल खर्चा है छब्बीस हजार छह सौ बयालीस। तो अभी मुझे यहाँ से कुआलालंपुर के लिए ट्रेन लेनी है दोस्तों। तो ये मेरी डायरेक्ट ट्रेन है कुआलालंपुर के लिए, लेकिन ये मिस हो गई थी मेरी ट्रेन। तो यहाँ से अभी मुझे पेनांग के लिए मेट्रो लेनी है। यहाँ की करेंसी जो है सत्रह पॉइंट अट्ठाईस पैसे है। हमारी करेंसी यहाँ भी डाउन है। Malaysia सिम मैंने चार सौ तीस रुपये में ली थी। तो यहाँ से अभी मैं ये लोकल ट्रेन ले रहा हूँ जो पिनांग बटरवर्थ तक मुझे लेके जाएगी। बटरवर्थ भी बोलते हैं, पिनांग भी बोलते हैं। तो ये ऊपर जाकर टिकट काउंटर है। यहाँ से मैंने अभी एक सौ पचास रुपए की टिकट ली थी, ये दूसरी ट्रेन की, मेट्रो ट्रेन की। ये आ गई है, ये देख रहे हैं आप स्क्रीन पे मेट्रो आ रही है। इसी मेट्रो से मैं पेनांग जाऊंगा। तो बहुत अच्छी ट्रेन है ये भी, पेनांग भी बहुत अच्छा सिटी है। तो ये पेनांग से कुआलालंपुर पाँच सौ साठ रुपए की टिकट हुई है मेरी, मेरी जो बस की टिकट थी। कुआलालंपुर Hotel मेरा ग्यारह सौ चौवन रुपए का हुआ था। ये ट्विंस टावर है, देख लिए। यहाँ सेकेंड डे अगले दिन मैंने चालीस रिंगट का Hotel का रूम लिया था। मैंने खुद ढूंढ लिया था, पहले सिक्सटी नाइन था, था फिर फोर्टी का ले लिया। और ये है फिश एक्वेरियम। फिश एक्वेरियम आपका सिक्सटी नाइन रिंगट ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए टिकट है इसकी, और फोर्टी रिंगट मेरा नेक्स्ट डे का फिर Hotel का खर्चा था। तो ये है Hotel का खर्चा मेरा छह सौ चौरानवे रुपए फोर्टी रिंगट। और ये है मिनर्वा टावर। मिनर्वा टावर पे जाने के लिए आपकी 99 रिंगट की टिकट लगती है, जो सत्रह सौ बीस रुपए बनते हैं। ये आप ऊपर जाकर देख सकते हैं, नहीं तो ये खर्चा भी आपका बच सकता है। तो यहाँ से ऊपर से पूरा कुआलालंपुर सिटी दिखाई देता है। देखिए, ये देखिए, ये सब लाइन लगी हुई है स्काई बॉक्स के लिए। तो स्काई बॉक्स से आपको पूरा ऊपर से कुआलालंपुर सिटी दिखाई देता है। यहाँ से फोटो खींच सकते हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पिक्चर खींचते हैं। यही अट्रैक्शन है यहाँ का। ये है केएल सेंटर का रेलवे स्टेशन। यहाँ से बाटू केव्स के लिए मुझे ट्रेन लेनी है। तो बाटू केव्स के लिए बीस रिंगट लगते हैं, तीस सौ अड़तालीस रुपए। अगर आप बस से जाते हैं तो वो तीस रिंगट लेते हैं। तो ये फुल डे लग जाता है। वहां से फिर बुकिट बिंतांग वापस आया हूँ। बुकिट बिंतांग में मेरा Hotel है जो चालीस रिंगट छह सौ चौरानवे रुपए का मिला था। ये देखिए, ये Hotel से नीचे पूरी मार्केट है और ये पूरी मार्केट रात भर खुली रहती है। रात भर जैसे खानसा रोड पे फुल एंजॉय, जैसे वॉकिंग स्ट्रीट पटाया, वैसे ही ये बुकिट बिंतांग की स्ट्रीट रोड है। और ये लोकल बैंड वाले यहाँ पे रात भर गाते रहते हैं। और यहाँ से अभी जाना मुझे टीबीएस बस स्टेशन, जो पंद्रह रिंगट लेते हैं, जहां से मुझे Singapore के लिए बस मिलेगी। तो ये टीबीएस बस स्टेशन है, बहुत बड़ा बस स्टेशन है ये। ये देखिए सब कुछ है यहाँ, खाने पीने का सारा सामान है। टीबीएस बस स्टेशन पे बहुत बड़ा बस स्टेशन है। तो ये टिकट खिड़की है, पैंतालीस रिंगट सात सौ बयासी रुपए की मुझे टिकट मिली थी Singapore के लिए, अगर आप एक दिन पहले लेते हैं।
अगर सेम डे लेते हैं तो यही टिकट आपको साठ या पैंसठ रिंगट की मिलेगी। और ये है लुधियाना से Singapore बॉर्डर तक का टोटल खर्चा हमारा अठतीस हजार पाँच सौ इक्कीस रुपए। और अभी हमें यहाँ से बस से ये Singapore के लिए निकलना है। Singapore का जो डॉलर रेट है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, बावन पॉइंट पचास है। तो ये हमारी बस अभी चल पड़ी है Singapore के लिए। रास्ते में एक स्टॉप आएगा जहां हम खाना खाएंगे। लंच है तो लंच कर सकते हैं, तो अगर दिन में जा रहे हैं, रात में जा रहे हैं तो डिनर कर सकते हैं। यही है, ये वो एक स्टॉप है जहां हर बस रुकती है, आप खाना खा सकते हैं यहाँ पे रुक के। ज्यादा लंबा नहीं, पांच घंटे का सफर। ये Singapore इमिग्रेशन है, अंदर अंदर से है सब। आप Malaysia और Singapore इमिग्रेशन क्लियर करने के बाद बाहर आकर सेम बस में उसी में बैठेंगे और Singapore के लिए निकल लेंगे। बस का नंबर आप याद रखिए, बस का नंबर भूलिए मत। और Hotel यहाँ मुझे मिला था इक्कीस डॉलर ग्यारह सौ रुपए का Singapore में। Singapore में भी आराम से हजार ग्यारह सौ रुपए का आपको सिंगल बेड वाला एसी रूम मिल जाता है। तो ये पूरा Singapore सिटी है, सबका वीडियो मैंने अलग से बना रखा, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ये सेकंड डे बाईस अगस्त था, बीसवां दिन था। बीसवें दिन भी इक्कीस डॉलर का मुझे रूम मिल गया था Singapore में आराम से, क्योंकि अगले दिन मेरी फ्लाइट है। ये फ्लाइट टिकट है चार हजार नौ सौ चौरानवे रुपए। और हरियाणा से विशाखापट्टनम इक्कीस दिन का टोटल खर्चा हुआ है अड़तालीस हजार दो सौ पंद्रह रुपए। तो आज मेरी फ्लाइट है Singapore से विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम की टिकट आपको सस्ती मिलती है, दिल्ली की टिकट आपको थोड़ी महंगी मिलती है। तो मैं विशाखापट्टनम अभी आ रहा हूँ। ये मेरी फ्लाइट आज उड़ चुकी है। आज रात मैं विशाखापट्टनम में रुकूंगा। अगले दिन मेरी रात को ट्रेन है विशाखापट्टनम से लुधियाना। तो दिन भर मैं विशाखापट्टनम के जितने बीचेस है वो एंजॉय करूंगा। तो ये मेरी फ्लाइट पहुंच चुकी है विशाखापट्टनम। तो यहाँ से अभी मैं कल लुधियाना के लिए निकलूंगा। लुधियाना की ट्रेन भी मेरी सेम साढ़े सात सौ की है। ये Hotel है विशाखापट्टनम का, चार सौ रुपये में मुझे मिल गया था। ये Hotel की खिड़की से मैं आपको रोड दिखा रहा हूँ, पूरा विशाखापट्टनम का ये नाइट का माहौल है। तो ये सारे बीचेस हैं। चौबीस अगस्त को मैंने दिन में ये सारे बीचेस घूमे थे। सौ रुपया मेरा लोकल बस का फेयर लगा था विशाखापट्टनम का। और आज रात को मेरी ट्रेन है, ये विशाखापट्टनम से लुधियाना मेरी ट्रेन निकल चुकी है। टूर कंप्लीट हो चुका है मेरा दोस्तों। तो ये पूरी डिटेल, पूरा खर्चा मैंने आपको बता दिया। ये तेईसवां दिन है आज टूर का और टोटल मेरा खर्चा हुआ है, ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, एक एक बिल देख सकते हैं, पूरी डिटेल चेक कर सकते हैं। उनचास हजार नौ सौ पैंसठ रुपए मेरा टोटल खर्चा हुआ था। तेईस दिन चौबीस रातें, चार कंट्री, ये सबका बजट पूरी डिटेल इस वीडियो में था। बाकी जो सिटीज की वीडियो है, सिटीज में जितने बैंकॉक है, पटाया है, मैंडले है, कुआलालंपुर है, इन सब की वीडियो अलग से चैनल पर अपलोड है ऑलरेडी पहले से, आप चाहें तो वो भी जाकर देख सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर दीजिए। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये अगर किसी बिल के बारे में नहीं पता चल रहा, कोई डाउट हो, कोई बजट के बारे में समझ नहीं आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जल्दी रिप्लाई दूंगा। तो थैंक्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों। सलाम अलैकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल।